भारत एक समरिध्ध कृशी प्रदान देश के रूप में जाना जाता है। देश जॉई ने इसी नानो टेक्नलोजी के इस्तमाल से हृशी क्षेत्र में हापी ग्रो ने एक नई ग्रांती का आगास किया है। हापी सॉईल यह एक उच्च गुडवत्ता उतपाद है जो मिट्टी के पोशन तत्व बढ़ाता है। यह उतपाद हुमिक आसिट और अन्य पोशन तत्व के सियुक्तम मिश्रंट से बनाया गया है। हापी सॉईल के उपयोग से भूमी में आवश्रक मित्र जिवाणूओं का संचार बढ़ता है। और भूमी की उर्वरा शक्ती बढ़ती है। फसलों को पोशन तत्व उपलप्त कराता है और सफेट जडों की संख्या बढ़ती है। हुरा की मात्रा एक लीटर हापी सॉईल को 200 लीटर पानी में घोल कर सिंचाई द्वारा एक एकड में इस्तमाल करे। जरूरत के नुसार 15 दन के अंतराल में दोबारा इस्तमाल करे। हैपी ग्रो के नानोटेक उत्पाद आधुनिक शक्ती से परिपूर्ण एक प्राकृतिक उत्पाद है। यहाँ पानी में शक्त प्रतशक घुलन शील है। नैनोटेक 19 यहाँ मुख्या खाद्य सामगरी है जो फसल की वृद्धी अवस्ता के दौरान दिये जाने पर कारगर साबत होता है। यहाँ उत्पाद सभी प्रकार की फसलों की उत्पादन शम्ता को बढ़ाने में मदद करता है। नैनोटेक 46 पौधों की शाखाएं मस्बूत होती है और फूलों के गिरने को कम करके उनके विकास भी मदद करती है। मादी फूलों की संख्या बढ़ने से उत्पादन बढ़ता है। यह उत्पाद बौधों की जीवन चक्रे में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। नैनोटेक 52 इस उत्पाद को फूलों के फौलों में बदलने के बाद देना आवश्च्रक है जिससे फौलों की गुणवत्ता और आकार में वृध्धी होती है। सभी प्रकार की फसले जैसे फल, सब्जिया, फूल और अनाज में उत्कृष्ट उपच देता है। नैनोटेक 50 इसमें उपलब्ध पुटाश, धान के फलों, सब्जियों और अनाज के आकार को बढ़ाता है। इस उत्पाद से फल का रंग, आकार और चमक बढ़ जाती है। खुरा की मातरा, दो सो लीटर पानी में 500 मिली उत्पाद मिला कर चिडका गवारा इस्तमाल करे। एक लीटर उत्पाद, एक एकड के लिए टपकन संचानी द्वारा इस्तमाल करे। पौधों की जरूरत के अनुसार साथ दिन के अंतराल में दुबारा इस्तिमाल करे डी जोई के उत्पाद नोगा करे चायन होगा स्वस्थ आहार स्वस्थ जीवन डी जोई फामिली वेल बीइंग